सबूतों में नहीं कहूंगी कि सबूतों में कोई कमी है, क्योंकि सी बी आई ने जो भी इन्वेस्टिगेशन करी है वो लगातार डाटा पोर्टल पे दिखाया जा रहा था। में पकड़े गए हैं, ओ एम आर शीट सील्ड खुले हुए थे, पेपर लीक हुआ है। अगर किसी तरीके के इन्वेस्टिगेशन में पाए गए कि उन्होंने धांधले से या पैसे देके एग्जामिनेशन क्लियर, तो उनका एम बी बी एस cancel कर दिया जाएगा हमेशा के लिए।
नमस्कार, मेरा नाम अंजलि प्रिया है और आप देखना शुरू कर चुके हैं Hamara Hindustan. हम आ चुके हैं नीतू वर्मा मैम के पास, जो इनसे पह, इससे पहले भी हमें कई बार इंटरव्यू दे चुकी है और नीट को लेकर जो लगातार लड़ रही थी, केस को लड़ रही थी, उन उसको लेकर आज हम उनसे बात करने वाले हैं, क्योंकि supreme court का फैसला आ चुका है और supreme court के फैसले में ये साफ हो चुका है कि री नीट अब दोबारा नहीं होगा। उनसे ही जानेंगे कि क्या कुछ हुआ अब तक और क्या अब जो चौबीस लाख बच्चे हैं इतने हताश हैं, उनका उनके लिए क्या आने वाले फ्यूचर में उनके लिए क्या होगा, क्या अब वो वापस से रीनीट का उम्मीद कर सकते हैं सरकार से, पार्लियामेंट से, या फिर नहीं करे, क्या कुछ और भी इसमें जोड़ा जा सकता है, इन सबको लेके हम बात करेंगे। तो आइए एक एक करके बात करते हैं। मैम, मेरा सबसे पहले आपका आपसे सवाल होगा कि सो अभी तक क्या कुछ हुआ मामला और लास्ट जो वर्डिक्ट आया था उसमें उसको लेके क्या क्या कुछ कहेंगे, क्या वकील सारे खुश हैं जो कि बच्चों की साइड से लड़ रहे थे केस?
पहले तो सबको मेरी तरफ से नमस्कार, और मैं अपील करना चाहती हूँ इस मीडिया के थ्रू और चैनल के थ्रू, हताश होने की ज़रूरत नहीं, जहाँ चाह है वहाँ राह है। तो कभी भी हताश मत होइए कि अगर एक मेडिकल आज नहीं दे पाए, अगर आपके अंदर कुव्वत होगी या आपके अंदर जज्बा होगा तो उतनी दृढ़ता से आप अगले साल खड़े होइए और नीट को क्रैक करिए। तो सबसे पहले तो मेरे जितने भी देशवासी के जो बच्चे हैं या देश में जो बच्चे हैं जिन्होंने नीट एग्जामिनेशन दिया था, उनके लिए मेरी अपील है। अच्छा, अब जो ये पिटिशंस डाली गई थी supreme court में, जगह जगह से स्टेट वाइज बच्चे आए थे पिटिशन, और supreme court में भी कहा बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो काफ़ी टाइम से दिल्ली में आकर अपनी एक उम्मीद की आशा थी कि हम रीनीट का एग्ज़ाम दोबारा होगा, लेकिन कोई बात नहीं है, हमारे तीन दिग्गज जज ने जो ये फैसला लिया मैं उसका पूरा मान रखती हूँ। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें में कमी आई है कि जो बच्चे बहुत आशा से जिन्होंने सोचा था कि रीनीट होगा, तो उनके आशाओं पे एक तरीके से एक सवाल खड़ा हो गया है कि वो सोचते थे कि कोई बात नहीं, हम supreme court का अगर हमने दरवाज़ा खटखटाया है, क्यों <coughs> क्योंकि उन बच्चों की आवाज़ तो कोई बनेगा नहीं। एक supreme court था, या वो उस अधिवक्ता से एक गुजारिश कर सकते थे या अधिवक्ता के थ्रू supreme court तक पहुंचे थे। तो अब मैं उसमें क्या कह सकती हूँ, क्योंकि ऑर्डर आने के बाद, ठीक है, ये पूर्ण रूप से साबित हो चुका है कि रीनीट तो नहीं होगा। अब हमारा सबसे जो दूसरा अहम सवाल है कि अगर supreme court ने इस चीज़ को अगर बोला है कि रीनीट नहीं होगा तो ऐसा नहीं है कि उसमें उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को ऐसा रखा है कि आगे के लिए अगर आज इस साल ऐसी चीज़ें हुई हैं तो आगे नहीं होंगी। तो उस मैकेनिज्म सिस्टम को एक्सपर्ट कमेटी जो उन्होंने बिठा ली थी, सी बी आई के जर्नल और जो हमारे एक्सपर्ट हैं, यूनियन ऑफ इंडिया के जो मिनिस्टर्स हैं, ये मामला बहुत तूल पकड़ गया है, सरकारी उसका विवाद बात बन चुका है और पार्लियामेंट में भी चर्चा में ये है, तो तूल तो पकड़ेगा और ऐसा नहीं है कि देश उस पर संज्ञान नहीं लेगा। तो अभी हम आशा करते हैं, सरकार से भी मेरी अपील है कि अगर किसी कारणवश हमारा ये नहीं उठ पाया मामला या नहीं उस पर बच्चों को न्याय मिला है तो आप इसको सुनने की कृपा करें।
मैंने मेरा सवाल जैसे कि पहले भी कि क्या अब वो उम्मीद किन से करे, क्योंकि supreme court ही एकमात्र उनकी उम्मीद थी, लेकिन वो उम्मीद कहीं ना कहीं टूटती हुई नजर आई और इस केस को वो हारते हुए हार गए।
चौबीस लाख बच्चे। देखिए, उम्मीद बच्चों की बनी रहे और ऐसा नहीं है कि इस पे कोई भी ये मामला तूल नहीं पकड़ा पकड़ेगा, क्योंकि हमेशा एक सैलाब आता है। कहते हैं ना, देश में जब जब कोई अन्याय हुआ है तो एक सैलाब आया और एक क्रांतिकारी फेस में उस चीज़ को उठाया गया है और ये बहुत बार ऐसा हुआ है, ठीक है। तो अभी भी जो ये नीट का एग्ज़ामिनेशन हुआ और बच्चों को रीनीट के लिए नहीं कर पाए या जैसा भी है, तो आगे सरकारी उस पे पहलुओं पे ज़रूर उस पे चर्चा का विषय बनेगा, ऐसा तो नहीं है। मैं आशा भी यही करती हूँ, लेकिन बच्चे अब कहाँ जाएंगे, क्योंकि एक उनके लिए आशा एक supreme court थी। और अगर मेरी कोशिश जारी रही तो मैं जैसे अधिवक्ता होके मैं एक एन जी ओ भी चला रही हूँ, तो मेरे लिए तो supreme court है, ठीक है। मैंने supreme court तक बच्चों की बात पहुँचाई, तो मैं मिनिस्टर लेवल पे भी अप्रोच करूँगी अपने एन जी ओ की तरफ से एक लेटर देके कि आप इस पर थोड़ा सा संज्ञान लीजिए कि जो चौबीस, ठीक है माना कि चौबीस लोग तेईस लाख तैंतीस हज़ार बच्चों ने एग्ज़ाम दिया, लेकिन उन बच्चों को क्या, उन बच्चों की आशाएं क्या जिन बच्चों को एडमिशन नहीं मिला। या तो आप उन बच्चों को भी ध्यान में रखिए, ठीक है। अब एक तो डाटा में ये चीज़ क्लियरली नहीं है कि जो बच्चे निकले हैं जिनके सेवन डाउन, क्योंकि देखिए एक सेंटर से आठ बच्चे लगातार निकले,
और ग्रेस मार्क्स जो मिला था इवन उनका भी,
उसमें भी डिस्क्रिमिनेशन हुआ है, पूरा भेदभाव हुआ है। अभी मेरे ही भतीजे के साथ भेदभाव हुआ है, भाई उसको भी तो मार्क्स मिलने चाहिए, ग्रेस मार्क्स मिलने चाहिए ना, क्योंकि शीट उसको भी लेट मिली थी चूंकि वो एक बच्चा था। तो अब डाटा एनालिसिस के तौर पर अगर हम देखें तो जो सीकर में इन्होंने डिटेल्ड रिपोर्ट दी है, सारे बच्चे जो सीकर से निकले, कहते हैं वो एजुकेशनल हब है, कोटा के बाद उसका नाम लिया जाता है, एकदम से अचानक जहां पर बताया जा रहा है कि सी सी टी वी फुटेज भी कुछ ही कैमरे में थे, जो इन्वेस्टिगेटर वहां पर अपॉइंट किए गए थे उन्होंने भी कहीं कुछ कमियां पाई, टीचर इवन टीचर बच्चे ओ एम आर शीट भरते हुए पकड़े गए हैं, तो आप और क्या उम्मीद करते हैं बताइए।
इतनी
जैसे कि माफ़ कीजिएगा, जैसे कि supreme court खास करके माना जाता है कि अगर आ, उनके पास सबूत पर्याप्त हैं तभी वो कोई फैसला देती है, तो क्या ये माना जा सकता है कि जो चौबीस लाख बच्चों के लिए जो वकील लड़ रहे थे, बहन आप लड़ रही थी और कई सारे सीनियर एडवोकेट लड़ रहे थे, तो क्या कहीं ना कहीं उनमें जांच की कमी थी या फिर वो एविडेंस नहीं ला पाए जिस वजह से supreme court को ऐसा वर्डिक्ट देना पड़ा?
देखिए, supreme court के जितने भी अधिवक्ता जो इसमें शामिल हुए थे नोडल कमेटी में, सुमित शर्मा जी का मैं स्पेशली, हुड्डा जी का, सबका मैं बहुत ही आदर से नाम लेना चाहूँगी। और हमारे बहुत सारे अधिवक्ता ऐसे थे जो आप आ, अपने आप में ही बहुत दिग्गज हैं, तो उन्होंने कहीं पे भी जांच की कोई कमी ना आए, इसीलिए supreme court के द्वारा ही एक नोडल कमेटी का गठन किया गया था। उस नोडल कमेटी में जितने भी पिटिशनर्स के सीनियर एडवोकेट्स थे उनको शामिल किया गया था। तो लगातार जो एविडेंसेस थे या जिस जिसके पास जो भी सबूत थे, एनालिसिस रिपोर्ट्स थी, वो लगातार उस ग्रुप पे भेजी जा रही थी। तो मैं सबूतों में नहीं कहूँगी कि सबूतों में कोई कमी है, क्योंकि सी बी आई ने जो भी इन्वेस्टिगेशन करी है वो लगातार डाटा पोर्टल पे दिखाया जा रहा था।
और सी बी आई का इन्वेस्टिगेशन
और अभी भी आप अभी भी देखिए, लगातार सी बी आई जो जांच कर रही है उसमें कहीं ना कहीं से कोई ना कोई, अभी ये अहमदाबाद में कोई ऑनस्टर स्कूल है, एक ओशिन स्कूल है हजारीबाग का, और जो सबसे पहले एक आया था कि ट्रंक में पकड़े गए हैं ओ एम आर शीट सील्ड खुले हुए थे, पेपर लीक हुआ है। आप ये मत कहिए कि पेपर लीक नहीं हो, पेपर तो लीक हुआ है। अब आप उसको मास लेवल पे ना करके केवल छोटे लेवल पे आपने उस चीज़ को दर्शा दिया तो तो ये बच्चों की बिल्कुल ही बिल्कुल बेइज्जती है। अब उसमें आप क्या कर सकते हैं? अभी ये जो वाइड लेवल से टेक्नोलॉजी के थ्रू, क्योंकि मेरा ब्रदर भी टी सी एस में है, टाटा केमिकल सर्विस में, तो वो कहते हैं कि एक ऐप बनता है और ऐप जो होता है उसके अंदर हैकर्स जो होते हैं मिनट भर में डाटा इधर का उधर कर देते हैं, आप कुछ नहीं कर सकते और वो आपको मिलेगा भी नहीं, इवन मिलेगा भी नहीं। जितनी भी जांच एजेंसी है चाहे वो उसको ढूंढ ढूंढ के थक जाएं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी आपको भी शायद पता होगा कि लोगों के अकाउंट से पैसा गायब हो जाता है, छानबीन चलती रहती है। अभी मैं एक सौ आठ कमिश्नरेट में गई थी, एक डी आई जी जो डी डी आर टी से अपने आप में जज है, उनकी कोई सुनवाई नहीं करे, हैक हो रहा है, इंफॉर्मेशन लीक हो रही है, बट उस पर कोई संज्ञान, किस किस किसको कहेंगे आप, कहाँ कहाँ तक जवाब देंगे। तो मैं ये अपील करना चाहती हूँ अपनी सरकार से कि भाई आप एक ऐसा सिस्टम लाएं, एक ऐसा मैकेनिज्म सिस्टम लाएं जिसमें पूरा ट्रांसपेरेंट हो।
उसको लेके तो अभी ये बन चुका है कि अगर अब नीट या फिर किसी भी पेपर लीक जैसे मामले आते हैं तो उस पर दस साल का जेल भी है और करोड़ एक करोड़ का जुर्माना भी है। लेकिन सवाल बस वही घूम फिर के आता है कि क्या जांच में कोई कमी रही, चाहे सी बी आई को लेके हो, क्योंकि आपने भी कहा कि ऐसे इंटेलिज ए आई आ चुके हैं जो कि कहीं ना कहीं इस तरह से पेपर लीक या फिर इस तरह से इंफॉर्मेशन लीक की जाती है जो पता ही नहीं चलता। तो क्या इस बात को माना जा रहा है? अगर माना जा रहा है तो कहीं ना कहीं सी बी आई या फिर ऐसे हमारे देश में ऐसे जांच एजेंसियों की कमी है जो ऐसे जाँच नहीं कर पा रहे या फिर ऐसे लीक वाले मामले में जाँच नहीं कर पा रहे। किस चीज़ की कमी समझ रही हैं आप इस मामले में?
देखिए, जो एक इंडिपेंडेंट एजेंसी है, जैसे हमारी मिनिस्ट्रीज़ हो गई या हमारी जो सी बी आई हो गई, वो अपने आप में एक इंडिपेंडेंट एजेंसी है। अगर वो रन होती है या अंडर में आती है तो वो सरकार के आती है, हमारा शायद उसमें कोई हस्तक्षेप भी नहीं है, तो हम उसी के ऊपर डिपेंड है। प्लस जो हमें डाटा सी बी आई की तरफ से प्रोवाइड किया है, एक अंतिम जब ये आदेश आने वाला था तो जो डाटा एक्सपर्ट कमेटी की रिपोर्ट, अभी जो मद्रास I T की जो रिपोर्ट आई थी, पूरे डाटा एनालिसिस पे जो बात कही थी, उसमें भी बहुत खामियां पाई गई थी। हमारे एक्सपर्ट कमेटी या हमारे जो ऑफिसर्स थे या हमारे जो एडवोकेट्स थे, उन्होंने पूरा एक्सप्लेनेशन दिया था कोर्ट में, ठीक है। तो ज, जो एजेंसीज हैं उनको ही सशक्त होना पड़ेगा और इनसे ऊपर जो इन एजेंसीज को रन कर रहे हैं, अगर आज नहीं लिया संज्ञान तो भविष्य में कभी संज्ञान नहीं लिया जाएगा और हमेशा देश अंधकार में ही रहेगा। क्योंकि ये डॉक्टर हैं, कहते हैं एक डॉक्टर और एक टीचर जो पूरी रीढ़ की हड्डी है, अगर हम उसको ही ख़त्म कर देंगे और उन लोगों को लाके खड़ा कर देंगे तो आप सोच सकते हैं कि इस देश का भविष्य क्या होगा।
मैम, जैसे कि अभी आपने कहा कि देश का भविष्य क्या होगा अगर डॉक्टर और टीचर ही सही नहीं रहे तो। वैसे ही चौबीस लाख बच्चे इसी उम्मीद में थे कि सो उनका रीनीट होता है तो उनके लिए सही रिजल्ट आएंगे, लेकिन अब वैसा कुछ भी मामला नज़र नहीं आ रहा है। तो क्या आने वाले भविष्य में, आज के ठीक है इस साल नहीं लेकिन अगले साल, फिर उसके बाद क्या कुछ स्ट्रिक्ट कदम उठाए गए, क्या कुछ स्ट्रिक्ट पॉइंट इस बार गिनाए गए हैं supreme court में कि कुछ बेहतर होगा अब इस इस बार के बाद?
हाँ, मैं अपने माननीय न्यायालय का पूरा मान रखती हूँ, उनके आदेश का मान रखती हूँ और बहुत ही आ, अच्छा ऑर्डर उन्होंने जो दिया है उसमें केवल एक पॉइंट पे मैं नहीं कह सकती कि ऑर्डर गलत है, जो कि क्योंकि मैं एक अधिवक्ता हूँ और उसमें ऑर्डर में उन्होंने पूरा मैकेनिज्म सिस्टम और जो पेपर लीक हुआ है पंद्रह सौ तिरसठ बच्चों का, क्योंकि उसमें आठ सौ चौंसठ या कुछ बच्चे जिन्होंने आ, दिया था एग्ज़ाम, रीनीट दिया था और उसके बाद
सॉरी फॉर इंटर, पंद्रह सौ तिरसठ बच्चे को I think grace marks मिला था ना कि
ग्रेस मार्क्स, यस, पंद्रह सौ तिरसठ। तो ये तो एक भेदभाव हो गया ना। आप एक बात बताइए, आपने केवल पंद्रह सौ तिरसठ बच्चों का ये एन टी ए का क्लेरिफिकेशन है, शायद मैं आपके वीडियो के थ्रू उसका एन टी ए का क्लैरिफिकेशन भी आपको सेंड कर दूंगी कि ये खुद एन टी ए का क्लैरिफिकेशन था कि केवल पंद्रह सौ तिरसठ बच्चे हैं। What about the one lakh and eighty students, one lakh the question of the twenty four lakh, twenty three lakh thirty three students. तो आपने केवल पंद्रह सौ तिरसठ बच्चों का, जो कि वो बच्चे थे जो बार बार मैं ये बात कह रही हूँ कि ninth April two thousand twenty four को जो पोर्टल खोला गया था उसमें चौबीस हज़ार बच्चों ने जो उसमें एंट्रीज करवाई थी, वो बच्चे कौन हैं, उन बच्चों का डाटा क्यों नहीं ले आ गया? ये एक बहुत बड़ा सवाल है, एक बड़ा मुद्दा है कि वो बच्चों को क्यों नहीं इन्वेस्टिगेट किया गया, ये उन बच्चों का डाटा पोर्टल पे क्यों नहीं, आपने एंटायर का डाल दिया। What about twenty four thousand students data जो पोर्टल पे नहीं, वो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में आना चाहिए था।
लेकिन वो तो डाला गया ना मैम, अभी जो आ, मतलब सैटरडे को डाला गया था, सारे बच्चों का पोर्टल पे डाला गया रिजल्ट वापस, तो उसमें वो पंद्रह सौ तिरसठ बच्चे भी थे।
लेकिन एक जो फेयर इन्वेस्टिगेशन उन चौबीस हज़ार बच्चों में या जो सात सौ बीस सात सौ बीस बच्चे जो लेके आए हैं, दो की मार्कशीट चैलेंज हुई थी, यश कटारिया और एक एक और लड़की है, ठीक है कि और सेवन एटीन और सेवन नाइनटीन जो मार्क्स आए थे जिन बच्चों पे, ठीक है, उनका क्या स्ट्रिक्ट एक्शन supreme court ने बोला हुआ है कि जो सात सौ अठारह या सात सौ उन्नीस बच्चे आए हैं उस पर तो उन्होंने संज्ञान लिया है कि भाई इनके पूरे इन्वेस्टिगेशन किया जाए, उनकी ओमार शीट्स का इन्वेस्टिगेशन किया जाए, और आगे के लिए अगर कोई बच्चे ऐसे पकड़े जाते हैं या अगर वो किसी कारणवश उन्होंने एम बी बी एस में सीट ले भी ली, तो अगर पकड़े गए आगे अगर किसी तरीके के इन्वेस्टिगेशन में पाए गए कि उन्होंने धांधले से या पैसे दे के एग्जामिनेशन किया, तो उनका एम बी बी एस कैंसिल कर दिया जाएगा हमेशा के लिए।
जैसे कि इससे पहले भी हम लगातार आ, मतलब आ, supreme court गए, वहाँ पे कई वकीलों से बात की, सीनियर एडवोकेट से बात की, उन सब का ये कहना था कि सो एन टी ए या सरकार ये बात मान ही नहीं रही है कि सो पेपर लीक हुए भी हैं, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी बिल्कुल नहीं ले रही है। लेकिन कहीं ना कहीं supreme court की वजह से वो सब भी एक शक के शक के दायरे में आते थे। तो क्या हम ये मान सकते हैं कि सो अब supreme court के इस फैसले के आने के बाद कि रीनीट नहीं होगा तो आ, सरकार कहीं ना कहीं अपने फैसले पे कि सो हाँ पेपर लीक नहीं हुआ था, उन उनके उनको बल मिल गया है कि सो भाई हम सही थे पहले से।
देखिए, मैं मीडिया के थ्रू कहना चाहूँगी कि हम यहाँ पर ये बात, ये मुद्दा बिल्कुल नहीं उठाए, क्योंकि ये जंग ना ईगो की ना हो के एक विश्वास की होनी चाहिए, एक आशा की होनी चाहिए। अब एक अधिवक्ता होने के नाते मैं भी ये सोच सकती हूँ कि मैंने लगाई कि मेरे बहुत सारे सीनियर्स ने नहीं लगाई, तो ये यहाँ पर मुद्दा नहीं है कि किसने पिटीशन लगाई, किसको मिला किसको नहीं मिला। यहाँ पर एक कि बल न भी उसको मिलेगा, क्योंकि ये ईगो की लड़ाई नहीं है, ये बच्चों के भविष्य का सवाल है। यहाँ पर हमको एक ईगो, एक सत्ता का ईगो ध्यान साइड में रखकर केवल हमें इस बात पे ध्यान देना चाहिए आगे क्या हो सकता है।
आपको लगता है ऐसा कि शिक्षा मंत्री जो हमारे देश के हैं वो इस बात पे ध्यान दे रहे हैं कि सो पेपर लीक हुए हैं और इसके ऊपर वो संज्ञान लेने को तैयार हैं कुछ?
शिक्षा मंत्री से देखिए मेरी कोई डायरेक्ट वार्तालाप तो नहीं हुई है, ना ही मेरा कोई ऐसा वो है कि अभी ये तो हम भी चैनल के थ्रू या जैसा भी अगर हमारा अपॉइंटमेंट मिलता है, जो कि भरसक प्रयत्न कर रहे हैं, काफ़ी संवेदनशील हमारे जो एडवोकेट्स हैं कि हाँ जो एडवोकेट्स हैं हमारे, अगर हमारे हुडा जी हैं, जो भी कुछ है कि अगर यहाँ नहीं होता, जैसे कि अभी मैंने सुबह सिब्बल जी की भी एक न्यूज़ देखी है कि ये अप्रोच करेंगे, इससे पार्लियामेंट में ये मुद्दा उठाया जाए और उन्होंने इसको अप्रोच किया है, तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को देखिए उठाया जाएगा, तभी यहाँ पर मुद्दे का विषय बनेगा और तभी वो इस चीज़ को वहाँ क्या बोलते हैं पार्लियामेंट में, ठीक है, तभी हमें वो चीज़ें पता चलेंगी कि उनकी तरफ से क्या ऐसा होना चाहिए था, क्या नहीं हुआ।
वो मीडिया में जिस तरह से बात करते हैं,
क्योंकि एक बार ये स्टेटमेंट देना लीक नहीं हुआ है और फिर देना हाँ पेपर तो लीक हुआ है,
अंतर है दोनों में,
दोनों में अंतर है। तो आप उसको ना मतलब एक एडवर्टाइजमेंट ना बनाएं और एक मतलब इस चीज़ को एक मजाक ना बनाएं। ये एक बहुत विषम मुद्दा है कि बच्चों के एजुकेशन से सवाल है, जहां पर हम एजुकेशन की इतनी बात करते हैं, और मैं तो चाहती हूँ कि देश विदेश में ये बात पहुंचे कि जो ये इतना बड़ा मुद्दा है उस पर संज्ञान ले सरकार, संज्ञान ले, कल को हर बच्चे का भविष्य। और इस एग्जाम की क्यों बात कर रहे हैं आप? क्या पता अगले और एग्जामिनेशन में बात हो, पुलिस प्रशासन के एग्जामिनेशन होते हैं, वहाँ कैसे लोगों को आप इफेक्ट करते हैं, तो क्राइम को तो आप बढ़ावा दे रहे हैं, तो फिर सड़कों पे घूमेंगे रेपिस्ट। आप क्या बोलेंगे इस चीज़ को? अगर आज आपने नीट में नहीं ध्यान दिया तो आगे क्या चीज़ में आप ध्यान देंगे बताइए? हर क्रिमिनल रोड पे घूमेगा और शरीफ घर में बैठेगा। तो यहाँ पर मुद्दा और एग्जामिनेशन पे भी है, सवाल उस पे भी उठ गया है, और बच्चे चुपचाप बैठ जाएंगे क्योंकि मतलब कोई हमारी बात की सुनवाई नहीं होगी। ये चैलेंज अधिवक्ता के लिए भी है, विश्वास खत्म कर दिया है एक अधिवक्ता के लिए भी, वो अधिवक्ता के लिए जो बिल्कुल निस्वार्थ भाव से खड़ा हुआ है, जिसने निस्वार्थ भाव से इस पिटीशन को लड़ा है, ये उसके लिए भी चैलेंज है। कौन विश्वास करेगा? स्टूडेंट तो कह देंगे मैडम आपके तो supreme court में या वहां पर न्याय मिलता नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं, बताइए। ठीक है, तो मैं किसी चीज को ना गलत कहने के लिए यहाँ पर खड़ी हूँ, ना मैं सही कहने के लिए, मैं बस निस्वार्थ भाव से खड़ी हुई थी बच्चों के साथ और मैं आशा कर रही थी कि ऐसा आए। चलो सारे बच्चों का नहीं होता, लेकिन कुछ इन्वेस्टिगेशन में कुछ रैंकिंग के बच्चों का दे देते तो कुछ बिगड़ तो नहीं जाता ना।
ठीक है। जैसे अभी फिर से मैम ने कहा कि ईगो की लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई है शिक्षा को लेके, ये लड़ाई है चौबीस लाख स्टूडेंट्स को लेके, और ये लड़ाई है आने वाले ऐसे तमाम परीक्षाओं को लेके, उनकी लीक ना हो उसको लेके। वहीं अभी लड़ाई supreme court और सरकार के बीच में कहीं ना कहीं छिड़ गई है, क्योंकि supreme court ने अपना फैसला साफ कर दिया है, लेकिन सरकार इस पर खुश होते हुए भी नजर आ रही है। लेकिन वो चौबीस लाख बच्चे जो अभी भी हताश हैं, जो हर तरह से कमेंट कर रहे हैं कि सो आ, हमारे साथ ना इंसाफ़ी हुई, हमारी बातें नहीं रखी गई, हमारी बातें नहीं सुनी गई, हमारे साथ या देश के भविष्य के साथ, क्योंकि देश में जो डॉक्टर होंगे वो देश का भविष्य होंगे और उनके साथ भी गलत हुआ है, गरीब की बात नहीं सुनी जा रही है, गरीबों के बच्चे आने वाले टाइम में अगर वो डॉक्टर बनते हैं तो उनकी बात भी नहीं सुनी जाएगी। मैम, क्या आपको लगता है कि ऐसे वर्डिक्ट आने के बाद जो आने वाले टाइम में और बच्चे नीट को नीट का एग्ज़ाम देंगे तो क्या वो मान के चले कि अब आराम से कोई भी जो अच्छे क्लास के बच्चे हैं वो पैसे दे के सीट खरीद के आराम से जा सकते हैं, डॉक्टर बन सकते हैं, और उनके लिए नीट में खास करके डॉक्टर बनने की अपॉर्चुनिटी उतनी नहीं है,
नहीं देखिए, ऐसा नहीं है। और जो आदेश पारित हुआ है उसमें पूरा मैकेनिज्म सिस्टम को फॉलो किया है और एक कड़ा प्रावधान भी बनाया गया है। जैसे आपको ही पता है कि पेपर लीक एक्ट आ चुका है दो हज़ार चौबीस, तो इस बात से तो बिल्कुल कोई आशा ना करे कि ये आज अगर पकड़े गए हैं तो कल इस प्रावधान के थ्रू पकड़े ही जाएंगे। तो एक डर और दहशत तो फैल चुका है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे आधे एक्ट्स आए थे, जैसे कि निर्भया का भी था, या आगे भी बहुत सारे एक्ट्स ऐसे बने थे जिसमें एक कड़ा प्रावधान रखा गया था। तो ये बस प्रावधान बन चुका है, ठीक है। अगर इस साल नहीं हुआ तो नेक्स्ट टाइम इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए। तो उसके लिए तो ये कहना है, प्रावधान कितना भी बन जाए, अगर पकड़े ही नहीं जाएंगे, उस पर कोई इन्वेस्टिगेशन ही नहीं होगी, पुलिस प्रशासन की स्टेटमेंट अगर झुटला दी जाएगी तो आगे आप क्या करेंगे बताइए। स्टेटमेंट ही अगर गलत झुटला दी जाएगी, उसमें संज्ञान ही नहीं लिया जाएगा। पूरा एक सौ इकसठ का स्टेटमेंट देने के बाद भी अगर उस चीज़ को डिनाई करा जा रहा है कि कुछ नहीं है, पेपर तो लीक हुआ है लेकिन मास लेवल पे नहीं हुआ है, चोर तो पकड़ा गया है ना, चोरी तो की गई है ना,
लेकिन मास लेवल पे नहीं की गई है।
मास लेवल पे नहीं हुआ है। अब मुखिया जब पकड़े जाएंगे, अभी शायद मुझे आशा, मुझे नहीं पता कि उनकी अरेस्टिंग हुई है या नहीं हुई है, तो उनसे भी कितने सवाल निकलेंगे, तो देखते हैं वो वाइड लेवल पे क्या बोलते हैं, क्योंकि supreme court तो इतने दिन तक नहीं चल सकती है किसी ऑर्डर को लेके या किसी भी केस को लेके। तो उन अभी जब उनकी इन्वेस्टिगेशन सी बी आई में आएगी तो वो क्या देते हैं कि कितना वाइड लेवल पे उन्होंने किया है। तो जो अगर इतना वाइड लेवल पे नहीं होता ना तो दो चार पेपर ऐसी बांट दिए जाते, बच्चे दो दो तीन तीन दिन पहले स्टेट छोड़ के दूसरे स्टेट में नहीं जाते। बेकार की बातें ना करें। अट्ठाईस अप्रैल से ये शुरू हो चुका था और सबको पता था और उन माँ बापों को भी पता था कि पैसे देके चालीस चालीस लाख, रिपोर्टों में ये भी आया है कि चालीस चालीस लाख रुपए देके ये सीट खरीदी गई है, बच्चों के पेपरों को खरीदे गए। मैं नहीं, ये इन्वेस्टिगेशन टीम सी बी आई बोल रही है। अब कितना आगे है ये तो मुखिया जी बताएंगे। अब
मैडम, विगुल तो फूका जा चुका है पेपर लीक के खिलाफ, जो कि हम कांग्रेस की सरकार थी, फिर बी जे पी की सरकार दस साल और इवन तीसरी बार बी जे पी की सरकार आई है, तब तक लगातार अब तक भी सुन रहे थे कि सो पेपर लीक होते जा रहे हैं, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, नॉर्मल कंपटीशन का हो, वहाँ पे भी पेपर लीक जैसे मामले तमाम हमें नजर आते थे, चाहे यू पी में। और बच्चे कई बार इसी गुस्से में कभी कई बार ट्रेन जलाते हैं, कई बार सड़क पर निकलते हैं, कई बार पार्लियामेंट के आगे हंगामा करते हैं। लेकिन इस बार नीट के मामले ने supreme court तक वो पहुंचे, नीट नीट का मामला, और कई सारे सीनियर एडवोकेट इसके ऊपर ज़बरदस्त तरीके से लड़े भी।
कहीं ना कहीं इसको लेके अभी प्रावधान भी बनाया गया है, जिस तरह से सजा का प्रावधान बना है, वैसे ही मैं आपको बता दूं कि अभी बिहार में भी आ, अभी आ, सारे चीज़ों को लेके, नीट को लेके खास करके कड़ा प्रावधान बना जा रहा है कि अगर दोबारा neet paper leek होता है या फिर ऐसे किसी तरह से पेपर लीक होते हैं तो उस पर क्या सज़ा दी जाए, इसको लेके करारा वहाँ पर प्रावधान बन रहा है। मैम आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। अब तक हमारे साथ बने रहने के लिए और लगातार हमें इंटरव्यू देने के लिए और बच्चों के साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। और लास्ट में अगर आप कुछ बोलना चाहेंगे उन बच्चों को जो आपको लगातार देख रहे हैं, तो उनके लिए कुछ मैसेज देना चाहेंगे तो दें।
हाथ जोड़ के अपील है कि निराशा मत होइए, निराश बिल्कुल मत होइए। जितनी बेबाकी से आपने इस बार नीट एग्जामिनेशन दिया है उतनी बेबाकी से आप अगले साल की तैयारी करिए। देर ही सही, डॉक्टर तो बनना ही है, क्योंकि देश का विकास आप ही के ऊपर डिपेंड है। एक गलत डॉक्टर का चयन बहुत सारे लोगों को कर देगा। तो आप बिल्कुल निराश मत होइए, पूरी आशा के साथ। ऐसा नहीं है, आगे मैकेनिज्म सिस्टम को फॉलो करने के लिए बहुत चेतावनी दी गई है। डी वाई चंद्रचूड़ जी है जिन्होंने अपने आदेश में ये स्ट्रिक्टली बोला हुआ है कि अगर इस तरीके की चीज़ें पकड़ी जाती हैं या पाई जाती हैं तो उसमें पूरी इन्वेस्टिगेट होगी। तो इस चीज़ से कि इस बार नहीं लिया गया, अगले साल के लिए आप ये चीज़ बिल्कुल मत सोचिए कि बिल्कुल कड़ा प्रावधान है। और अगर मेरे लिंक पे भी कोई आता है, मैं इसको बहुत वाइड लेवल पे मीडिया के थ्रू ये बात कहना चाहती हूँ कि मैकेनिज्म सिस्टम को बनाने में अगर मेरी भी कोई प्रयत्नशीलता रहेगी या मिनिस्ट्रीज को अप्रोच करने वाली बात होगी तो हम सारे एडवोकेट उसके लिए प्रयत्नशील हैं।
मैम एक लास्ट में सारे दर्शकों को बता देना चाहती हूँ कि सो आपका एन जी ओ है, आ, अपने एन जी ओ के बारे में अगर बता दें कि किस तरह से अगर आप लोगों की हेल्प करते हैं और अगर किसी को ज़रूरत हो तो किस तरह से आप उनकी मदद कर सकती हैं।
देखिए, the legal right organisation of India है और हमेशा मैंने इसको बहुत ज़मीनी लेवल पे बनाया है और मैंने इस हमेशा ये चाहिए कि हर व्यक्ति की, शोषित की व्यक्ति की आवाज़ बने, इसीलिए मेरे ऑर्गेनाइजेशन का नाम भी हर शोषित व्यक्ति की आवाज़ है। मैं बस यही चाहती हूँ कि सरकार या जो भी है, अगर इस पहलुओं पे या इन दृष्टिकोण पे बच्चों के न्याय के लिए अगर हमेशा एन जी ओ खड़ा खड़ी रहेगी हमेशा और ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हमेशा हेल्प करती रहेगी। और इस एन जी ओ में टू थाउजेंड एडवोकेट्स हैं जो हमेशा प्रयत्नशील हैं। और मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि मेरी एन जी ओ के थ्रू बहुत सारे सीनियर एडवोकेट्स ने मुझे बहुत सराहना भी दिया कि मैडम आपने बच्चों का मुद्दा उठाया और अपनी एन जी ओ से भी मुद्दा उठाया, और अगर किसी तरीके की कोई भी हेल्प हमारी ज़रूरत पड़ती है तो हम हमेशा आपके साथ जुड़े रहेंगे।
Thank you so much ma'am बात करने के लिए। आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद हमें आ, हमें हमारे साथ लास्ट तक बने रहने के लिए। आपको क्या कुछ लगता है हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।